हलो फ्रेंज मैं हूँ दिपाली और आप सबको वेलकम है मेरी चानल में आज बनेगा धनिया के पत्ते के साथ एक रेसिपी जो की बहुत ही यूनिक है और यूनिक टेक्निक से हम बनाएंगे तो चलिए इसके लिए ना फ्रेस धनिया के पत्ते चाहिए बिलकुल इस तरीके से पत्ते ले लीजिए थोड़ा सा स्टेम भी इसके साथ चाहिए और इसको ना हम लोग कर लेंगे अच्छे से वश कर लीजिए क्योंकि हम ना इसको चॉपिंग नहीं करेंगे बिलकुल इस त बैलकुल इस तरीके से बंद करते हुए इसका जो भी एक्स्टा पानी है वह हम लोग इसको कर लेंगे बहार और साथी में अभी धनिया के पत्ते को कर देंगे साइड और इसमें से जो ही अच्छा पत्ता है वही हम लोग इस्तेमाल करेंगे अभी एक लंबा सा प्लेट जिंजर के पेस्ट यहां पे आप लोग चाहो तो गार्ली के पेस्ट भी डाल सकते हो और साथी में आड़ करेंगे ग्रीन चिली का पेस्ट और थोड़ा सा पानी इसमें आड़ करेंगे ताकि अच्छे से इसका एक मिक्सजर हम लोग तैयार करें यह मिक्सजर इतना पतला भी नहीं होना चाहिए बिल्कुल हातों के मदद से अच्छे से इसको mix कर लेंगे अभी mixture को side कर देंगे और ले लेंगे हमारे धनिया के पत्ते और ये पार बहुत ही carefully आप लोग observe कीजिए बिल्कुल इस तरीके से 4 पास धनिया के पत्ते हम लोग ले लेंगे और इसके बाद देखिए मैं इस तरीके से कर रही हूँ बिल्कुल step को ऐसे ही follow करते जाए पहले ना धनिया के पत्ते को हम लोग बिल्कुल इस तरीके से जो भी better बनाये थे उसके अंदर deep कर लेंगे अच्छे से ताकि ये coating हो जाए और इसके बाद धनिया के जो end part है जो stem है उसको हम लोग round करते हुए पूरा एक circle shape में इसको cover कर लेंगे देखिए ये पूरा एकदम circle हो गया है और इसके बाद ना stem खूलने का chances है तो इसलिए ना यहाँ पे हम लोग एक चिम्टा ले लेंगे और चिम्टा के मदद से हमारा जो गर्मा करम oil है उसके अंदर इसको डाल देंगे और इसको दोनों side से अच्छे से कर लेंगे fry और तब तक ये जो fry हो रहा है मैं एक बात बता देते हूँ ये चाहिए ना mustard oil में बनाने की कोशिश कीजिए अगर mustard oil आप लोग नहीं पसंद करते हो तो जाके आप लोग white oil में भी बना सकते हो ये देखिए ये कितना अच्छे से बन गया है और ये ना पूरा एकदम मेदू वरा के जैसा दिख रहा है ये चीमटा से मैं नहीं की थी हातों से कर ली थी क्योंकि थोड़ी देर एक दो बार करने के बाद आपको प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप लोग आसानी से इसको कर पाओगे तो हेना ये कमाल का डिस और बहुत ही योनिक आप भी इसको ट्राय कीजिए बच्चों के साथ बनाईए खाईए और एंजोई कीजिए और हो सके तो चैनल को लाइक शियर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए